आज हम डिसकस करने वाले हैं यूपी टेट 2016 का कोर्शन पेपर अपर प्राइमरी लेवल के लिए जो हुआ था और उस पेपर में मैज का कोर्शन सौल करेंगे इससे पहले यूपी टेट 2011 का कोर्शन पेपर हमने सौल कर लिया है और उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है आप वहाँ से चेक कर सकते हैं तो पेपर जो है वो दो लेंग्वेज में आता है हिंदी और इंग्लिश हम दोनों ही साथ में लेके चलेंगे ताकि द प्लस 27 पावर 1 ओवर 3 और इस पूरे की पावर 3 दी है और यहां यह पावर है हमारे पास 1 ओवर 4 का मान है इससे सिंप्लिफाई करना है वैल्यू फाइंड आउट करनी है हमें तो यहां 5 आठ को हम लिख देंगे दो पावर 3 और यहां यह है 1 ओवर 3 प्लस 27 को 3 पावर 3 लिखेंगे और यहां यह पावर दे रखी है 1 ओवर 3 और इस पूरे की पावर 3 है और यहां यह 1 ओवर 4 तो यहां यह कैंसल आउट हो जाएगा 5 और यहां यह रह गया हमारे पास 2 प्लस यहां यह 3 और यह पूरी पावर 3 1 ओवर 4 तो यह बन जाएगा यहां 5 और यह भी यहां 5 हो गया और यहां यह पावर दे है 3 और यह 1 ओवर 4 तो यहां मल्टिप्लाइ करने की ज़रूरत नहीं है सीधा ही लिख देते हैं क्यूंकि बेस सेम है और पावर जाएड हो जाती है यहां 1 है तो यह हो जाएगा 5 पावर 4 और यह 1 ओवर 4 दिया है यह भी कैंसल आउट तो यहां 5 हमारा अंसर आजाएगा और यहां से ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा नेक्स्ट कोशन है पेट्रोल की कीमत 25 प्रतिशत की दर से बढ़ जाती है पेट्रोल पर खर्च ने बढ़े इसके लिए यात्रा में कटोती करनी पड़ेगी बताना है कि कितने प्रतिशत कटोती करनी पड़ेगी इंग्लिश में भी देख लेते हैं तो यहां इसके लिए एक डारेक्ट फॉर्मूला होता है अगर इंक्रीज हो रहा है कीमत बढ़ रही है जितने भी परसेंट हम माल लेते हैं परसेंट बढ़ रही है तो यह क्या हो जाएगा आर बटे सो प्लस आर और यहां उच्छा प्रतिशत में आजाएगा और यहाँ decrease हो रहा हो अगर जो हमें value दी है जितने भी percent वो decrease हो तो यहाँ minus आजाता है अगर यहाँ कीमत r% decrease हो रही है अगर यह decrease हो कमी हो रही हो तो क्या हो जाएगा r 100-R और यहां यह 100 से गुना हो जाएगी और यह भी प्रतिशत में आ जाएगा तो हमारे पास तो increase का है तो यह लेते हैं 25 प्रतिशत बढ़ रहा है तो R की value 25 यहां हो जाएगा यह 25 बटे 100 प्लस 25 और यहां यह 100 तो प्रतिशत में आ जाएगा सीधा 25 बटे 125 हो जाएगा यह और यह हो जाएगा यहां यह 20 तो कितना reduce करना पड़ेगा travel 20% और यहां से option B correct हो जाएगा next question है एक वृताकार पार्क बनाने का प्रस्ताव किया जाता है जिसका क्षेत्रफल 16 मीटर और 12 मीटर व्यास वाले दो वृताकार पार्क के एक शेत्रफलों के योग के बराबर है नए पार्क का अर्ध व्यास क्या होगा मतलब radius हमें find out करनी है तो यहां हमें जो दो वृत दे रखे हैं एक वृत जैसे यह दो वृत है और इसका जो व्यास है ध्यान रहे यह व्यास दिया है हमें 16 मीटर और यह 12 मीटर और जो हमारे पास वृत है उसका शेत्रफल इन दोनों वृतों के शेत्रफल के जोड के बराबर है तो हम मान लेते हैं कि उस वृत का शेत्रफल पाई आर स्क्वाइर है उसकी रेडियस को हम आर ले रही है और यह आर वन यह वाला वृत है आर वन ले लेते हैं यह व्यास है तो आर वन कितनी हो जाएगी 16 बटे 2 यह 8 सेंटिमेटर और यह आर वन ले लेते हैं यह 12 बटे 2 6 सेंटिमेटर तो यहां जोड के बराबर है तो क्षेत्रफल जोड देते हैं आर वन के लिए क्या हो जाएगा पाई यह आर वन स्क्वाइर यहां लिख देते हैं चलो पाई आर टू स्क्वाइर तो यहाँ यह बना πाई, पाई तो यहाँ भी है, यहाँ भी यहाँ भी, तो यह cancel out ही हो जाएगा, पाई को दन ले लेते हैं, और साथ में value रख देते हैं, क्या बनेगा, यह R1 है हमारे पास 8 cm, R2 है 6 cm, तो यह 6 cm हो जाएगा, पाई से पाई cancel out, R2 बराबर, यह 64 प्लस 36 हो ज तो R की value क्या हो जाएगी है, हमारे पास 10 cm, तो R था क्या, जो व्रिता का पार्क बनाना है, उस व्रित की त्रिज्या, R 10 cm, हमारे पास यह value आ गई है, और यहाँ से option A correct हो जाएगा, Next question, किसी घन का पिनारा R cm है, जो हमें घन की भुजा दी है, वो R cm है, और यदि इसमें से संभावित बड़े से बड़ा लंब वृतिये शंकु काटा जाता है, तो शंकु का आयतन हमें find करना है, An edge of a cube measures R cm, if the largest possible right circular cone is cut out of this cube, then the volume of the cube, तो यहाँ R cm हमें side दे रखी है, किसी cube की, तो जब हम कोई right circular cone cut करेंगे, तो जो diameter बनेगा, cone का, वो कितना हो जाएगा, R cm? कोई भी cube है, अगर हम यहाँ cube बनाते हैं, तो यह cube है, जब हम cone cut करेंगे, तो जो यह वाली पूरा, यह क्या हो जाएगा, हमारे पास diameter हो जाएगा, तो यहाँ R cm diameter हुआ, cone का, तो radius कितनी हो जाएगी, कौन की? R over 2 cm, हमें volume find out करनी है, आयतन चाहिए, तो आयतन के लिए क्या formula होता है, किसी शंकू का, एक बटे 3 pi r square edge, तो R भी चाहिए, यानि radius भी चाहिए, और height भी चाहिए, तो height कितनी हो जाएगी, height तो पूरी यह R हो जाएगी, उन्चाही हो जाएगी हमारे पास R cm, यहाँ हम value रख देते हैं, तो यह क्या होगा, एक बटे 3, यहाँ pi r square, r हमारे पास कितना है, r over 2, तो r over 2 square हो जाएगा, और h की value कितनी है, r, यहाँ से यह बनेगा, एक बटे 3, pi r square over 4, और यह r, एक बटे 12 हो जाएगा यह, और यहाँ pi r power 3 cm3 हो जाएगा, तो यह value आ जाएगी हमारे पास, और यहाँ से option b correct हो जाएगा, option b इसमें correct बनेगा, अगला question है, यदि 13 power 50 को 14 से भाग किया जाए, तो शेशफल क्या होगा, तो इसे divide करना है हमें 14 से, तो multiply तो करेंगे नहीं, 13 को 50 बार, इसके लिए हम अलग अलग से ले लेते हैं, जैसे 13 power 1 को जब हम 14 से भाग करेंगे, 13 power 1 मतलब 13, 13 को जब हम 14 से भाग करेंगे, तो शेशफल 13 ही होगा, क्यूंकि 13 already छोटा है 14 से, तो यहाँ हम 16 लिख देते हैं, 13 शेशफल आजाएगा, 13 power 2 को करेंगे, 13 को 13 से भुना करते हैं, 169, और यहाँ जब हम 14 से इसको भाग करेंगे, तो शेशफल यहाँ आजाएग एक, और यहाँ 13 power 3 करेंगे, तो भी शेशफल 13 आएगा, आप करके देख वीजेगा, और 13 power 4 करेंगे, तो शेशफल एक आजाएगा, तो इसका मतलब जब power हमारे पास ओड है, विशम संख्या है, तो हमारा शेशफल रिमेंडर जो है, वो 13 आ रहा है, और जब पावर सम जाएगा, तो हमारा रिमेंडर एक आ रहा है, और यहाँ हमारे पास क्या है, सम संख्या, तो सम संख्या के लिए, रिमेंडर क्या हो जाएगा, हमारे पास, एक, तो इसका अंसर आ जाएगा, और यहाँ से option C, correct हो जाएगा, इसके अलावा, number theory में जैसे, graduation के अंदर हम करते ह कॉन्गुरेंट से उस तरह से भी यह सॉल्व हो सकता है इसे लिख दिया जाए 13 पावर 1 कॉन्गुरेंट 2 13 मोड 14 इस तरह से लिखेंगे और 13 पावर 2 करेंगे तो यह 1 मोड 14 हो जाएगा यह जो है वो रिमेंडर लिखा जाता है यहां अदर्वाइस इस तरह से करना भी ठीक है लेकिन जिन्होंने नमबर चुरी पढ़ रखी है उनके लिए यह करना भी आसान है तो यहां हमें 13 पावर 50 चाहिए तो यहां पावर 25 कर देते हैं क्योंकि यहां 25 पावर करेंगे तो य यह 50 हो जाएगा यह 13 स्कॉायर और यहां यह 25 तो जब हम पावर करते हैं तो यहां भी पावर हो जाएगी यह हो गया हमारे पास मोड 14 तो यह बना 13 पावर 50 वन की पावर तो कितने मर्जी हो वन ही रहेगा और यह मोड 14 तो यहां रिमेंडर कितना आ जाएगा हमारे पास व होगा किसे भी तरीके से हम कर सकते हैं इसे next question है यदि x बराबर 3 प्लस बरवमुल 8 हो तो x 3 प्लस 1 बटे x प्लस 3 का मान क्या होगा if x is equal to 3 प्लस root 8 then the value of x cube plus 1 ओवर x cube तो इसे हम लिख लेते हैं x cube plus 1 ओवर x यह तो इस तरह से हो जाएगा तो हम 1 ओवर x की value ले ले लेते हैं यहां से क्या बनेगा 1 ओवर x करें इसे तो यह 3 प्लस root 8 हो जाएगा यहां rationalize कर देते हैं हर का प्रेमे करण तो यहां यह क्या बनेगा 3 minus जो यहां sign होता है उसका उलट लगता है plus है तो minus लगेगा minus है तो plus लग जाएगा तो यह क्या बनेगा हमारे पास 3 minus root 8 हो जाएगा a plus b a minus b तो a square minus b square a square minus यह root 8 square हो जाएगा यहां यह cancel out 3 minus root 8 और यहां यह हो जाएगा 9 minus 8 तो यहां तो a की बचा 3 minus root 8 हो जाएगा 1 over x का मान तो यहां अब हम मान रख देते हैं x cube x तो है 3 plus root 8 cube plus 3 minus root 8 cube ताकि इसे solve करना आसान हो जाएगा तो यह हम rub कर देते हैं इससे simplify करेंगे formula देख लेते हैं इसका यह बनेगा 3 cube plus root 8 cube क्योंकि cancel out हो जाएगा यहां plus है यहां minus है यह बाद में terms cancel out हो जाएगी और यह बनेगा 3 a square b होता है a है हमारे पास 3 3 square root 8 plus 3 a b square तो यह root 8 square हो जाएगा plus इसे open करेंगे यह बनेगा 3 cube यहां minus root 8 cube हो जाएगा minus 3 3 square root 8 और यहां यह plus होता है formula के अंदर और यह इस तरह से हो जाएगा जो plus minus की terms है वो cancel out हो जाएगी जैसे यह cancel out हो जाएगा और यह term cancel out हो जाएगी यह क्या बनेगा हमारे पास 3 power 3 यह 27 हो जाएगा plus यहां यह cancel out तो 3 3's are 9 9 8's are 72 और यह हो जाएगा हमारे पास उसके बाद यह 27 और यहां यह भी cancel out और यह 72 हो जाएगा जब हम इन्हें add करेंगे तो यह हो जाएगा 1 9 8 और यह हमारा answer आजाएगा और यहां से option B correct हो जाएगा next question है x power 2 plus 3 root 2 x plus 4 के गुणा नुखंड है तो factors of this term factor कैसे find out करते हैं यहां x square इसे हमें तोड़ना होता है जिसमें multiplication कितनी आजाए 4 आजाएगी तो इसे क्या लिख देंगे 2 root 2 x plus root 2 x plus यहां यह term 4 आजाएगी जब हम यहां add करेंगे तो यह 3 root 2 हो गया और जब हम multiply करेंगे तो यह कितना हो जाएगा 4 हो जाएगा इन दोनों terms में से x बाहर आजाएगा यह x plus 2 root 2 हो जाएगा और यहां से root 2 बाहर आजाएगा और यह बनेगा x plus 2 root 2 तो यह बनेगा हमारे पास x plus 2 root 2 and x plus root 2 तो यहां से option B correct हो जाएगा next question एक समांतर चत्रभुज की दो सलंगन भुजाएं 74 cm और 40 cm है यदि इसकी विकर्णों में एक विकरण 102 cm हो तो समांतर चत्रभुज का खेतरभल हमें निकालना है English में देखते हैं 2 adsense sides of a parallelogram are 74 cm यह हमारे पास कोई समांतर चत्रभुज है parallelogram है यह और यह हमारे पास दिया है 74 cm और यह है हमारे पास 40 cm if one of its diagonals is 102 तो हम मान लेते हैं यह diagonal है हमारे पास यह 102 cm दे रखा है तो then area of the parallelogram तो इस parallelogram का हमें area find out करना है देखें यह 2 triangles हो जाएंगी तो area कैसे find out करेंगे अगर हम एक triangle का area ले लेते हैं उसको 2 से multiply कर देते हैं क्योंकि equal triangles होंगी यह तो 2 से multiply कर देंगे पूरा parallelogram का यह जो हमारे पास समांतर चत्रभुज है उसका area आ जाएगा तो अगर हमारे पास कोई triangle हो साथ के साथ यहां अपलाई करते हैं क्या बनेगा s हमारे पास 40 प्लस 74 प्लस 102 और यहां divide हो जाएगा यह 2 से तो इन्हें जब हम add करेंगे यह बनेगा 216 बटे 2 तो 108 हा जाएगा यह हमारे पास value आ गई है s की उसके बाद क्या करना होता है root के अंदर यह s लिखा जाएगा s माइनस a s माइनस b s माइनस c करेंगे तो यह area आ जाएगा s की value है 108 और इसे हम लिख लेते हैं 108 108 108 माइनस एक एक side है माइनस करनी तो यहां यह 74 फिर 108 माइनस 40 हो जाएगा 108 माइनस 102 हो जाएगा तो जब हम इसे लिखेंगे यह बनेगा 108 और यहां यह बन जाएगा हमारे पास 34 और यह बन जाएगा 68 और यह बनेगा 6 अब हम यहां simplify करेंगे इसे multiply करके root find out करने की ज़रूरत नहीं है यहां अंदर हम इसे factorize कर लेते हैं ताकि जो pair में आएगे जो जोडे बनेगे यानि कि हमें तो root चाहिए ना जो double time आएगा वो single time हम बाहर लिख लेंगे तो करते हैं तो यह क्या बनेगा 108 को लिखते हैं यह बन जाएगा हमारे पास 2 multiply 2 multiply 3 3 and 3 अगर यह ना पता चले किस तरह से लिखना है तो जैसे XCF करते हैं यह 2 हो जाएगा यहां यह हो गया मारे पास 54 फिर 2 पे यह 27 फिर 3 यह इस तरह से देख लेंगे किस तरह लिखा जाएगा प्राइम फेक्टर्स ही है यह भज्य गुनन खंड जो होते हैं और यहां 34 है इसे लिख देंगे 2 गुना 17 और उसके बाद है 68 इसे लिख देंगे 2 गुना 2 गुना 17 और उसके बाद है 6 तो 2 गुना 3 हो जाएगा अब हम देख लेते हैं यहां यह प्राइम फेक्टर कौन से बनेंगे इन 2 गुना 2 में से एक 2 बाहर आजाएगा यहां से एक 3 बाहर आजाएगा उसके बाद इस 3 और यह 3 एक 3 लिख लेंगे यहां से और यहां से दो लिख लेंगे 17 और 17 में से 17 आजाएगा और यह 2 आजाएगा इन सबी को गुणा कर देंगे और जब हम इन्हें मल्टिप्लाइ करेंगे तो ये आजाएगा हमारे पास 1224 cm2 अक्षेतरफल है ना तो ये स्क्षेतरफल आजाएगा तो ये इस ट्राइंगल का एरिया आगया जो ये त्रिभुज है इसका अक्षेतरफल आजाएगा हमें पूरे स्मांतर जद्रफुज का चाहिए तो उसके लिए 2 से गुणा कर देंगे तो ये बनेगा 1224 गुणा 2 तो ये हो जाएगा 2 448 cm2 और यहाँ से option C option C यहाँ से correct हो जाएगा 2448 cm2 तो option C correct बनेगा नेक्स्ट कोशिन है यदि एक सम बहुबुज का परतेक भहिशकोन 18 डिग्री है 18 डिग्री दिया है तो बहुबुज के बुजाओं की संख्या इप एच एक्स्टीडियर एंगल ओफ रेक्टैंगुलर पॉलिगन इस 18 डिग्री तो जो एक्स्टीडियर एंगल्स होते है यह हमें एक एंगल की वैल्यू देती है और जो पॉलिगन है वो रेगुलर है इसका मतलब सारी साइड्स एक्वल होंगी तो सारे एक्स्टीडियर एंगल्स जो होंगे वो एक्वल होंगे जैसे ये सारी sides अगर equal हैं, कोई भी polygon ले लेते हैं, ये हमें पता नहीं है, हमें तो sides find out करनी है, तो अगर कोई भी polygon है, exterior angles जो ये बनते हैं, अगर same sides होगी, तो ये value भी same हो जाएगी, क्योंकि regular है, तो ये 18 degree हमें दिया है, जो sum होता है, exterior angles, जो भी, जितने भी exterior angles बनते हैं, इन सब का जो sum है, वो हमेशा 360 degree होता है, sum of the exterior angles is equal to 360 degree, तो सभी को अगर हम जोडेंगे, और बराबर रख देंगे, 360 के, तो सभी जोडने हैं, तो 18 degree plus 18 degree इस तरह से add करेंगे, तो ये जितनी भुजाएं होंगी, उतनी बार ही add करेंगे, तो हम मान लेते हैं, ये x भुजाएं हैं, और x बार add करेंगे, तो multiply कर देते हैं, x से, is equal to 360, तो यहां से x की value आ जाएगे, 360 divided by 18, तो ये हो जाएगा यहां 20, तो जितनी भुजाएं थी, उतनी बार जोड़ा गया, तो भुजाएं कितनी हो जाएंगी, 20 भुजाएं, तो यहां से हमारा option c correct हो जाएगा, next question है, the distance of the point minus 7 and minus 2 from y axis, बिन्दू minus 7, minus 2 की y axis से दूरी, तो यह minus 7, यहां minus 7 और यहां कोई minus 2 है, तो यह बिन्दू यहां हो जाएगा, y axis यह है, और x यह, तो यहां हमें y axis से दूरी देखनी है, तो यह हो जाएगी, तो यह हो जाएगी हमारे पास 7 units, क्यूंकि यह minus 7 है, यहां यह 7 units दूरी हो जाएगी, तो option c यहां correct बन जाएगा, तो आज की वीडियो में बस इतना ही, इसके जो बाकी के questions है, 2016, UPTAT के maths के जो बाकी questions है, वो हम next वीडियो में discuss करेंगे, तो अगर वीडियो पसंद आए, तो like कीजिए, share कीजिए and चैनल को subscribe कीजिए and press the bell icon to get the notifications. झाल सचे हैं, तो रहर सक्कित्स आएगा, तBayए मीडियो भीक बंद सक्कित् रहराज जार्फेसंसे हैं,